हेलो, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि सब ठीक ही होंगे। तो ये देखिए मेरा मेकअप कैसा लग रहा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आप भी इस मेकअप लुक को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं किसी भी फेस्टिवल के लिए, या फिर अब Raksha bandhan आ रहा है तो उसके लिए भी आप इस मेकअप लुक को ट्राई करते हैं। खासकर ये गर्ल्स के लिए मेकअप लुक बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें सूट में मैंने मेकअप लुक किया है। तो बताइएगा कि आप लोगों को क्या लगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने आपको हाय हेलो बोल रही हूँ और मैंने लिया है कोकोनट ऑयल, क्योंकि इसमें मॉइस्चराइज़र फुल मात्रा में होता है, तो आपको थोड़ा सा ले लेना है, दो बूंद। मेरा ख़त्म हो चुका था इसलिए मैंने इसको इस तरह से लगाया, तो आप इस तरह से लगा लेना है। और आपको पता ही होगा कि इसको सर्दी में यूज़ करते हैं, तो इसमें आपको क्रीम की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये सभी के घर में अवेलेबल हो जाता है। तो जितना भी मुझे मेकअप आता है उतना मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ, और इस मेकअप लुक से आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही लुक अच्छा आपको ये देगा। तो ये देखिए अब मैं टैप टैप करके अपने फेस पर फाउंडेशन को अप्लाई कर दूँगी इस तरह से। आपको भी इसी तरह से करना है। और यकीन मानिए इतना अच्छा लुक मेरा आया था, तो काफ़ी लेट भी हो गया था। और इसके बाद बताइएगा कि आप लोगों को कैसा मेकअप लुक चाहिए है, मैं आप लोगों के साथ में शेयर ज़रूर करूँगी। और ये बहुत ही आसानी से सबके घर में मिल जाएगा, इसमें आपको ज़्यादा भाग दौड़ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि बाज़ार में जाओ और मेकअप ले लेकर आओ ज़्यादा सा, तो सभी इसको आसानी से कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से टैप टैप करके मैंने हर जगह पर लगा लिया है। आपको इसी तरह से अप्लाई करना है। और ये मेकअप लुक बहुत ही अच्छा होता है। तो ये देखिए मैंने ले लिया है ब्यूटी ब्लेंडर, इसको मैंने कुछ देर पानी में भिगो के रख दिया था, तो ये अच्छे से फूल गया था। फिर इसका पानी मैंने बिल्कुल निचोड़ दिया था सारा। तो अब इस तरह से आपको फाउंडेशन को अप्लाई कर लेना है जैसे मैं कर रही हूँ। तो आपको ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ तो इसी तरह से करना है। और मैं हेयर बैंड लगाना ना भूल गई थी, इसलिए मैंने बाद में लगाया है, तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि ये जो बाल होते हैं ना ये आगे की तरफ आ जाते हैं इसलिए। और मैं लेकर भी आई थी तो सोचा कि लगाऊंगी, फिर लगाते लगाते मैं भूल गई कि मुझे लगाना है। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल अच्छे से इसको अप्लाई कर लेना है अपने फेस पर। और अगर आपको कुछ भी कमी मेरे वीडियो में लगती है तो प्लीज़ बताइएगा। तो देखिए फेस पर लगाने के बाद आपको नेक को ना बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वरना हमारी जो नेक है वो बिल्कुल अलग दिखाई देती है।
तो इस तरह से आपको नेक को भी पूरी को अप्लाई कर लेना है, देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छा लुक आएगा और आप भी इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए आइज़ पर मैं लगा रही हूँ, आप फाउंडेशन स्टिक आती है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी का यूज़ कर रही थी। तो बहुत ही कम खर्चे में बहुत ही अच्छा मेकअप लुक मैंने आप लोगों को आज दिखाया है। तो वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। तो ये देखिए इस तरह से कितना अच्छा लगेगा। और यहाँ पर आपको थोड़ा सा क्रीमी क्रीमी लग रहा होगा ना, क्योंकि यहाँ पर लाइटिंग की प्रॉब्लम थी। तो ये देखिए अब मैंने ले लिया फेस पाउडर, ताकि जो फाउंडेशन है वो अच्छे से सिक्योर हो जाए हमारे फेस पर। तो आपको फेस पाउडर इसी तरह से अप्लाई करना है और नेक को तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, नेक को साथ लेकर चलना है। तो ये देखिए मैं हर जगह से इसको अच्छे से लगा लूँगी और लगाने के बाद आप लोगों को दिखाऊँगी कि इसका मेकअप लुक कैसा आया है। तो आप कोई भी स्टेप मिस ना कीजिएगा, क्योंकि फिर अगर आप थोड़ा सा भी वीडियो को स्किप करके देखते हो तो फिर आपको समझ में अच्छे से नहीं आएगा। तो ये देख ही सकते हैं इस तरह से अब मैंने लगाया है। तो ये देखिए अब मैं इस पर, ये मेरी आईब्रो पेंसिल है, इसी से मैं फिल कर लूँगी। और जो मेरे एक्स्ट्रा हेयर थे ना आईब्रोज़ के, वो मैंने निकाले हैं खुद से ही। अगर आप आईब्रो की वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर दूँगी, आप प्लीज़ मुझे बताइएगा, क्योंकि कई बार होता है ना कि एक्स्ट्रा हेयर जो होते हैं वो हम नहीं निकाल पाते हैं, तो मैं आप लोगों के साथ वो वीडियो भी शेयर कर दूँगी। तो ये देखिए कितना आईब्रो को आप जितना फिल करना चाहो उतना कर सकते हो। मुझे थोड़ी सी लंबी आईब्रो पसंद है और मेरे ज़्यादा नहीं है, तो मैं पेंसिल की सहायता से इसको फिल करती हूँ। तो इस तरह से आपको भी कर लेना है। और ये देखिए मेरा ये, मैं कोई भी चीज़ मतलब बाहर से नहीं ख़रीदती हूँ, लोकल मार्केट से ही ले लेती हूँ, इसलिए मैं इसका लिंक आपको प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगी। तो ये देखिए ये लिपस्टिक है, तो इस तरह से आपको अप्लाई कर लेनी है। तो ये देखिए, और आप चाहो तो इसके ऊपर आउटलाइनिंग भी कर सकते हो। और ये देखिए मैंने लिया है सिल्वर कलर का आई शेडो, तो ये गर्ल्स के लिए स्पेशल, तो उन उनको ज़्यादा मेकअप जो है वो करना अच्छा नहीं लगता है, तो ये आपके आइज़ ब्रो पर ज़्यादा दिखेगा भी नहीं, तो आप इस तरह से इसको फिल कर सकते हैं।
तो गर्ल्स इस तरह से अपना मेकअप लुक दिखा सकती हैं और Raksha bandhan par अपने भाइयों को राखी बांधने के लिए इस तरह से तैयार जो हैं वो हो सकती हैं। और बताइएगा मैं किससे रिलेटेड वीडियो लेकर आऊँ, तो मुझे अच्छा लगता है जब आप लोग कर मुझे कमेंट करते हैं। तो लगाया हाइलाइटर, तो मेरे पास वो लूँगी और बहुत ही अच्छा लुक आएगा। यहाँ पर आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैं बाहर में भी आपको जाकर दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छा लुक जो है वो आता है इसका। तो इस तरह से आपको कर लेना है और आपको स्माइल हुए ही इस तरह से अप्लाई करना है। तो ये देखिए जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो अगर आपका ब्रश ना लगे तो हल्का हल्का फिंगर की टच से भी इसको कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं आपको दिखा ही रही हूँ जिस तरह से।
तो इस फेस्टिवल हो जाओ तैयार, ये मेकअप आप करोगे बार बार तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही इजी होने वाला मेकअप है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो देखिए अब मैं लगा लेती हूँ मस्कारा, और ये भी बहुत ही अच्छा मुझे मिल जाता है और मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, कहीं आती जाती हूँ या फंक्शन पे ही इसको यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से आपको अप्लाई कर लेना है अपने दोनों पलकों पर, ऊंच ऊपर की पलक पे भी और नीचे की भी। तो इस तरह से आप अप्लाई करोगे तो एक अच्छा लुक है जो वो आएगा। आपकी आईब्रो इतनी अच्छी लगेंगी, देखते ही इनका लुक जो है वो बनता है। तो इसी तरह से आपको ऊपर की और नीचे की दोनों को अच्छे से कर लेना है। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर कर देना। और आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं करना है, वरना आपको कोई भी मेकअप लुक है जो वो समझ में नहीं आएगा। तो अब मैं लगा लेती हूँ अपना आईलाइनर। तो आईलाइनर मैं लगाती हूँ, खुद से ही लगा लेती हूँ, लेकिन कम लगा पाती हूँ, इतना नहीं लगा पाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से आपको लगा लेना है और इसको सुखा लेना है। मेरा गीले वाला है, अगर आप पेंसिल वाला चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, और मैं इसको थोड़ा सा ऑफ कैमरा भी लगाऊंगी क्योंकि ज़्यादा मुझे लगाना नहीं आता है, बेटी की सहायता से मैं इसको लगा लूँगी। तो ये देखिए आईलाइनर मेरा आईलाइनर मेरा लग चुका है। अब मैं हेयर स्टाइल बना लेती हूँ, सिंपल सा ही है। तो आप इस तरह से बालों को फोल्ड करते जाना है और इस तरह से आपको पिन लगा लेना है पीछे में, तो बहुत ही अच्छी जो है लुक आपका तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मैं लगा रही हूँ। तो मेरा मैं खुद से ही बना रही थी, पायल बोली कि मम्मी मैं लगाऊंगी। तो ये देखिए अब मेरा फाइनल लुक है जो वो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो मैचिंग के ही मेरे इयररिंग है तो उनको मैं पहन लेती हूँ। तो ये देखिए मेरा फाइनल लुक है जो वो तैयार हो गया है। तो इस तरह से आया है कुछ। यहाँ पर ज़्यादा नहीं है, आपको बाहर में भी जाकर दिखाऊँगी। तो कमरे में इतनी ज़्यादा लाइट नहीं थी, अंधेरा भी जो है वो हो चुका है। तो ये देख लीजिए मेरा फाइनल लुक कैसा आया है। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और ये देखिए आप सूट पर जो तगड़ी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने लगाई है सूट पर। तो आप Raksha bandhan के लिए इस तरह से तैयार हो सकते हैं। तो ये देखिए, और वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा है क्या नहीं, ये मुझे ज़रूर बताइएगा। और सूट पर मेरा ये मेकअप लुक कैसा लग रहा है, सूट मेकअप लुक आप लोगों को कैसा लगा
तो ये देख देख ही सकते हैं आप मेरा किस तरह से मैंने आपको लुक जो है वो क्रिएट करके दिखाया है।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.